आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह agri कमोडिटीज़ यानी कृषि फसलों में क्या रुझान देखने मिलेगा। तो हमने देखा कि ग्वार कॉम्प्लेक्स में एक साइडवेज सा कारोबार देखने मिला, जहां पर जो रेंज थी वो 6200 से 6400 तक ग्वार सीड में देखने मिली। वहीं ग्वार गम में हमने देखा कि करीबन 12400 से 12800 के बीच प्राइजेस जो थी वो और ट्रेड कर रही थी। तो आने वाले कुछ दिनों में क्या रुख होगा वो डिस्कस करेंगे। ग्वार सीड में ओवरऑल ऐसा लगता है कि 6200 के ऊपर जब तक प्राइजेस हैं तब तक 6550 का एक लेवल हमें देखने मिलेगा। आ, तो एक अपसाइड का रुझान देखने मिल सकता है। बाय ऑन डिप की सलाह अब भी होगी। आ, वहीं अगर ग्वार गम की भी बात करें आ, तो ऐसा लगता है कि एक बार 12800 के ऊपर दाम निकलेंगे और करीबन 13000 के आसपास देखने मिल सकते हैं। तेज़ी का रुख यहाँ भी देखने मिलेगा। हालांकि अगर डिप 12500 से 12450 तक मिले तो एक बेहतर एंट्री लेवल मिल सकता है तेरह हज़ार के लक्ष्य के लिए। तो फ़िलहाल बाय ऑन डिप्स की सलाह देना चाहूँगा। वहीं मसाला कॉम्प्लेक्स में हमने देखा कि हल्दी में जिस तरह से उम्मीद थी एक फॉल देखने मिला और 8500 के करीब की क्लोजिंग देखने मिली। आने वाले हफ्ते में ऐसा लगता है ये जो डिप है ये और गहरा सकती है। अपसाइड में 8700 750 के करीब एक रेजिस्टेंस है और जो फॉल है वो 8350 तक हमें देखने मिलेगा। तो सेल ऑन रैलीज की मैं सलाह देना चाहूँगा। वहीं धनिया में भी ऐसा लगता है कि मुनाफा वसूली हावी रहेगी अगले हफ्ते और 12000 का जो सपोर्ट है वो टेस्ट हो सकता है। अपसाइड में 12400 का एक रेजिस्टेंस है तो बारह तीन सौ, बारह हज़ार चार सौ के करीब अगर price मिले तो वहाँ पर बिकवाली की जा सकती है। हालांकि ओवरऑल जो ट्रेंड है निवेश के लिए अब भी एक अच्छा मौका बनेगा अगर 12000 के आसपास price मिलती है, लेकिन छोटी अवधि में सेल ऑन रैलीज किया जा सकता है। वहीं जीरे में भी हमें लगता है कि एक 21,800 से 21,700 तक का एक डिप देखने मिलेगा। अपसाइड में 22,400 का रेजिस्टेंस है। जब तक ये price होल्ड कर पा रही है तब तक करंट मार्केट से करीबन 300 से 400 रुपये की फॉल देखने मिलेगी, जिसके बाद सपोर्ट price ले सकती है और एक तेज़ी का रुझान दोबारा देखने मिल सकता है। वहीं कॉटन की बात करें तो जो कॉन्ट्रैक्ट था अप्रैल कॉन्ट्रैक्ट, उसके आखिरी दिन हमने छियालीस हज़ार का जो लेवल था वो टेस्ट होते हुए देखा और इसके साथ ही एक जो बड़ा लक्ष्य था जिसकी बात हम तिरालीस हज़ार या चवालीस हज़ार से कर रहे थे वो हासिल हो गया है। अगले कॉन्ट्रैक्ट में यानी मई मई महीने में भी ऐसा लगता है कि छियालीस हज़ार के ऊपर दाम जाएगा। लगभग price सेम ही लेवल पे रोल ओवर हुई है और पैंतालीस दो सौ का एक इमीडिएट सपोर्ट होगा। तो अगर मुनाफा वसूली देखने मिलती भी है तो पैंतालीस दो सौ के नीचे प्राइसेस जाते हुए नहीं दिखती इमीडिएटली। अपसाइड में छियालीस हज़ार तीन सौ का एक नया लक्ष्य लिया जा सकता है और उसके बाद में छियालीस आठ सौ। हालाँकि ये ज़रूर कहूँगा कि पोजिशनल बेसिस पे जो एक बड़ा व्यू था वो कहीं ना कहीं अब डन होता हुआ दिखता है। तो अपसाइड जो होगा वो एक इंक्रीमेंटल अपसाइड जिसे कहते हैं वो होगा, यानी बहुत ज़्यादा यहाँ से तेज़ी की उम्मीद लिमिटेड लग रही है क्योंकि एक बड़ा लक्ष्य हासिल हो चुका है। वहीं कैस्टर सीड में हमने देखा कि तेज़ी के साथ आखिरी कारोबारी दिन क्लोज़ दिया है। हालाँकि जो पिछले हाई थे 7600 के करीब जो हमने दो हफ्ते पहले देखे थे वो फ़िलहाल टेस्ट नहीं हुए हैं। सात हज़ार पाँच सौ का हाई बनाकर सात हज़ार तीन सौ तीस के करीब की क्लोजिंग आई है। तो मैं यही मेंटेन करना चाहूँगा कि जो short to medium term trend है, यानी छोटी अवधि के लिए एक जो रुझान है वो नीचे की तरफ दिखाई देता है। जब तक सात हज़ार छः सौ के लक्ष्य या सात हज़ार छः सौ का माफ़ कीजिएगा लेवल नहीं निकलता। डाउन साइड में सात हज़ार दो सौ और उसके बाद में लगभग छः हज़ार नौ सौ तक दाम फिसल सकते हैं। हालाँकि जो पोजिशनल रुझान है यानी एक से डेढ़ महीने का रुख है वो अब भी तेज़ी का बना हुआ है, लेकिन छोटी अवधि में मैं समझता हूँ कि एक मुनाफा वसूली का दौर हमें आगे देखने मिलेगा। वहीं सोया कॉम्प्लेक्स में हमने रिफाइंड oil को नई ऊंचाइयाँ छूते हुए देखा और इस इसके साथ 1620 1630 तक के जो लेवल थे वो हासिल हो गए हैं। वहीं soyabean में भी हमने 7800 के करीब ट्रेड करते हुए देखा। तो सोया कॉम्प्लेक्स में खास करके रिफाइंड oil और सीपीओ में तेज़ी का रुझान बना हुआ है और ऐसा लगता है कि करंट प्राइजेस से भी करीबन तीन से साढ़े तीन फीसदी की और तेज़ी हमें देखने मिलेगी और सोया रिफाइंड में सत्रह सौ तक का एक नया ऑल टाइम हाई हमें देखने मिल सकता है। मेंथा oil की अगर बात करें तो 1060 के करीब से रिकवरी हमने देखी, 1078 के करीब की क्लोजिंग आई है और ऐसा लगता है कि जो ये एक बिल्डअप है ये जारी रहेगा। अगला कॉन्ट्रैक्ट मई वायदा अगर देखें तो 1060 के करीब है, तो यहाँ से रिकवरी देखने मिलेगी। अपसाइड में 1090 से 1100 तक के लेवल हमें शॉर्ट टर्म में देखने मिल सकते हैं। तो मैं तेज़ी करने की सलाह देना चाहूँगा करंट मार्केट से और करंट लेवल से लगभग तीन से चार फीसदी की तेज़ी आने वाले कुछ दिनों में हमें देखने मिलेगी, ऐसा मेरा मानना है। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर agri कमोडिटीज़ हैं उनमें आने वाले हफ्ते और शॉर्ट।